आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि EPF एकाउंट में KYC को अप्लोड कैसे करें सबसे पहले आप EPF का ओपिशेल वेबसाइट में लॉग इन करें लॉग इन करने के बाद देन मेंबर इवन सर्विस में क्लिक करें जैसे मेंबर इन सर्विस में आपकी लिक करते हैं आपकी दूसरा वेबसाइट में लेके जाएगा वहाँ जाके आप अपना UN नंबर जो आपको दिया गया है UN नंबर और आपका पास्वार्ड एंडर करें पास्वार्ड एंडर करने के बाद नीचे एक वर्ड वेरिफिकेशन है उसको कम्प्लीट करें क्या कम्प्लीट करने के बाद साइन इन में जैस क्लिक करें अगर किसी भी करण आप अगर पासवार्ड भूल जाते हैं तो निचे दिये गए बटन में फॉर्ग पासवार्ड करके आप अपने पासवार्ड को रिट्रीब कर सकते हैं एक चीज दियाद रखिएगा अगर आपको पास्वर्ड रिट्रीप करना है तो आपका वैलिट मूगाल नंबर और आपका डेटर पर जरूरी है अब यहाँ पर मैंने sign in क्लिक किया जैसे मैंने sign in क्लिक किया अब यहाँ पर आप देख रहे है आधर नंबर सोक या गया है यहां पर KYC status जो है इसको मैं अभी अपडेट करूंगा और यहां पर passbook का सेवा भी available है तो उसके लिए भी निया एक website बनाए गया है जहां से आपको passbook मिल सकता है तो अभी हम KYC में क्लिक करेंगे KYC क्लिक करें के बाद आप देख रहे हैं यह निया एक window मेरे सामने ओपेंगा इस window में आपको अपना bank account नंबर और उसका जो नाम आपका bank account main page में लखा हुआ है उस नाम को as it is यहां पर type करना है pen आपका bank का नंबर और आपका नाम जो as it is लिखा हुआ है वो यहां पर आपको जैसा बैंक और पास्पू का अपडेट की कोशी कंडिशन में आधार नंबर को भी अपडेट कीजिए इस चीज़ का ध्यान रखेगा किसी भी कंडिशन में नाम का स्पेलिंग है वो mismatch नहीं होना चाहिए अधर्वेज बहुत सारा प्रॉब्लम आएगा प्येप एकाउंड में तो इस चीज़ का थ्वा सा ध्यान रखा करें और उसके बाद यहां पर सब्मिट पर आपको प्लिक करना है जैसे आप सब्मिट क्लिक करोगे यह वेरिफिशन प्रॉसेस में अद्वर्ड हो जाएगा उसके बाद आप अपना एचर से बात करके प्रॉसेस को आगे कर सकते हो उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपके लिए हेलफूर रहा होगा और आगे इस तरह का वीडियो में आपको देदर रहूंगा वीडियो अगर अच्छा लगत हुआ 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 है